बाल आपके बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, नए बालों को उगाना चाहते हैं, बाल आपके बढ़ते नहीं हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं तनु। कई लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपने बालों को लेकर, बहुत सारी चीज़ें अप्लाई करते हैं लेकिन बालों की लंबाई नहीं बढ़ती है, बालों का झड़ना जो है वो बिल्कुल नहीं रुकता है, बल्कि कुछ भी अप्लाई करते हैं तो उससे हेयर फॉल और ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि बाल जो है बहुत ज़्यादा गिरते हैं, गंजेपन के शिकार होने लगे हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सी रेमेडी लेकर आई हूँ। वो इतनी अच्छी रेमेडी है जो कि आपके बालों का झड़ना भी रोकेगी, आपके बालों को सिल्की सॉफ्ट शाइनी बनाएगी, आपके बालों की लंबाई जो है बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। अगर आप उस रेमेडी को लगाना शुरू कर देते हैं तो आप एक से दो महीने में आप अपने बालों में अंतर देख सकते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं, बिल्कुल भी आपके बालों का गिरना नहीं रुक रहा है और आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हो गए हैं, तो फ्रेंड्स आज की जो रेमेडी मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, हर एज के लोग लगा सकते हैं बेहिचक। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लूँगी, मैं आपको फटाफट बता देती हूँ कि उस रेमेडी को किस तरीके से तैयार करना है और किस तरीके से एप्लीकेशन करना है। वीडियो को पूरा देखिए, अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तभी आपको पूरी जानकारी मिलती है और आप उसको अच्छे से कर पाएंगे। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले। और फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैंने आईडी को नीचे मेंशन कर रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
रेमेडी को बनाने के लिए आपको एक बाउल और एक चम्मच लेना है और आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच एलोवेरा जेल। मैंने यहाँ पर मार्केट वाला लिया है, अगर आपके पास फ्रेश वाला है तो आप फ्रेश वाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप कोई से भी ब्रांड का एलोवेरा जेल ले सकते हैं। अगर आपके पास कलरफुल वाला है तो आप कलर वाला भी ले सकते हैं, अगर ट्रांसपेरेंट वाला है तो आप वो भी ले सकते हैं। क्योंकि कई बार आप कमेंट में पूछते हैं कि हमारे पास तो ग्रीन वाला है तो क्या हम ले सकते हैं, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ olive oil. मैं यहाँ पर olive oil को जो ऐड कर रही हूँ वो दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स, olive oil हमारे scalp के लिए और हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो ये आपके बालों का झड़ना भी रोकता है, hair growth के लिए बहुत अच्छा है, साथ ही साथ आपके बालों को ये बहुत अच्छे से पोषण देता है। इसके बाद हम दूसरी जो चीज़ ऐड करेंगे वो है और वो मेन इंग्रेडिएंट भी है, आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। Castor oil हम इसमें ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर एक चम्मच castor oil को ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स, castor oil को बिल्कुल भी स्किप मत करिए, क्योंकि ये अगर आप अपने बालों को अच्छा बनाना चाहते हैं, हेल्दी बनाना चाहते हैं और आप अपने बालों की समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप castor oil का ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें। अब आपको ये अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब आपको अपने बालों में अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, आपको ये बिल्कुल साफ़ हेयर में ही अप्लाई करना है। आपको ये scalp में अप्लाई करना है। अच्छे से आप scalp में अप्लाई कर लीजिए। अगर आपका बचता है तो आप बालों की लेंथ में भी ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करें। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको कई सारे फ़ायदे मिलेंगे। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हैं तो आपके बालों का जो रूखापन है वो दूर हो जाएगा और आपका hair growth बढ़ने लगेगा। हेयर फॉल की जो समस्या है उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। हमने इसमें जो इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो आपके scalp, आपके बालों के लिए अच्छे हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप अच्छे से अपने scalp में, अपने बालों में लगाइए और थोड़ी देर आप अपने बालों की मसाज कीजिए। फ्रेंड्स, जो ये olive oil है, castor oil है, aloe vera है, अगर आप इसका इस्तेमाल नियमित तौर पर करते हैं तो आप अपने बालों में खुद ही अंतर देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। ये आपको वीक में एक या दो बार लगाना है। जैसे आपके पास टाइम हो उस तरीके से लगा लीजिए और उसके बाद आप जो है माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लीजिए। हेयर वॉश अच्छे से कीजिए ताकि आपके बालों से तेल पूरी तरीके से निकल जाए और आपको नेचुरली तरीके से बालों को सुखाना है, ड्रायर से बिल्कुल नहीं सुखाना है।
फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी को वीक में एक या दो बार लगा सकते हैं और आप जब भी इस रेमेडी को अप्लाई करें तो नाइट में ही अप्लाई करें ताकि आपके ओवरनाइट वो आपके बालों में रहे, उससे ज़्यादा पोषण मिलेगा आपके बालों को। अगर आप ओवरनाइट नहीं रख पा रहे हैं तो तीन से चार घंटे आपको ज़रूर रखना है। फ्रेंड्स, हमने इसमें castor oil और olive oil का इस्तेमाल किया है। ये बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं तो आप castor oil और olive oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से आपके जो पतले बाल हैं वो आपके धीरे धीरे मोटे होने लगेंगे। अगर आप ये सोचें कि आप एक दो बार अप्लाई करेंगे और आपके बाल मोटे हो जाएंगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, कुछ लोग बोलते हैं कि हमने इसको एक बार अप्लाई किया था, हमें तो कुछ फ़र्क नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, बहुत सारी ऐसी चीज़ होती हैं कि अगर आप एक बार अप्लाई करेंगे तो उसका रिज़ल्ट सामने नहीं आएगा, आपको कम से कम उसको कंटिन्यू करना पड़ेगा। और जैसे कि बहुत लोग ये भी बोलते हैं कि हमने ये अप्लाई किया तो इसका रिज़ल्ट हमें आया नहीं है और हमने इसको अप्लाई किया तो हमें बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिले हैं। तो फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि हर रेमेडी हर किसी पर वर्क करे, डिपेंड करता है। इसलिए आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि हमें तो फ़ायदा किया ही नहीं है तो ये बिल्कुल रेमेडी बेकार है, ऐसा कुछ नहीं है। हो सकता है वो आपके बालों पे वर्क ना कर रही हो।
ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा। और यूज़फुल लगा है तो एक लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुँचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.